जय हिंद, नमस्कार। आप सभी का एक बार फिर स्वागत है एक नए वीडियो में, जिसमें हम चर्चा करेंगे कम्यूटेशन के ऊपर। क्या कम्यूटेशन लेना ठीक है या फिर ये घाटे का सौदा है? दोस्तों, रिटायरमेंट के टाइम पे पेंशन डॉक्यूमेंट के साथ एक फॉर्म साइन होता है जो कि कम्यूटेशन का है। आर्म्ड फोर्सेज के जेसीओ जवानों और अधिकारियों को 50 परसेंट अपनी पेंशन कम्यूट करने का ऑप्शन दिया जाता है और बाकी के केंद्र सरकार के कर्मचारियों को 40 परसेंट तक। और मोस्टली 70 परसेंट जेसीओ जवान और अधिकारी कम्यूटेशन उठाते हैं, यानी अपनी आधी पेंशन को जमा कर देते हैं और उसके बदले कम्यूटेशन लेते हैं, जो कि 15 साल तक उसकी किस्तें कटती रहती है। हाल ही में कम्यूटेशन एक चर्चा का विषय बना हुआ है, क्योंकि वर्ष 2023 में गुजरात सरकार ने अपने पेंशनर्स के लिए कम्यूटेशन रिकवरी का पीरियड 15 साल से घटाकर 12 साल कर दिया था। और वर्ष 2023 में ही Punjab and Haryana high court में एक याचिका लगाई गई पेंशनर द्वारा, कहा कि पंजाब सरकार एक्सेस में कम्यूटेशन की रिकवरी कर रही है, जिसके ऊपर रोक लगाने की आवश्यकता है। Punjab and Haryana high court ने इसके ऊपर सुनवाई की और कम्यूटेशन रिकवरी पर रोक लगा दी। हालाँकि ये याचिका अभी भी विचाराधीन है, इसके ऊपर फाइनल फैसला अभी तक आया नहीं है। और इसी के साथ वर्ष 2024 में एक याचिका और अटैच की गई है। इन सबको पहले हम जान लेते हैं, उसके बाद टेबल और फॉर्मूले के साथ ये समझेंगे कि एक पेंशनर को कम्यूटेशन फैक्टर के साथ कितना कम्यूटेशन मिलता है, उसकी रिकवरी कितनी होती है और 15 साल में जब रिकवरी पूरी होती है तो एक पेंशनर को कितना नुकसान होता है। देखिए, इस रिट पिटीशन का नंबर है 9426 जो 2023 में लगाई गई थी। इसमें पेटिशनर है शीला देवी एंड अदर्स और state of Punjab and others के खिलाफ ये याचिका लगाई गई थी। इसमें Punjab civil services rule volume two के रूल नंबर 11.1 का हवाला दिया गया, जिसमें कहा गया कि जहां पे कम्यूटेशन रिकवरी साढ़े ग्यारह साल में पूरी हो जानी चाहिए, उसके बदले 15 साल तक पंजाब सरकार द्वारा कम्यूटेशन काटा जा रहा है। अब जो पेटिशनर्स की ओर से वकील था, उन्होंने बताया कि ये जो रिकवरी की जा रही है ये एक्सेस में की जा रही है, यानी पेंशनर से ज़्यादा रिकवरी की जा रही है। और इसी के साथ जब ये पेटिशनर्स के एडवोकेट ने बहस की तो Punjab and Haryana high court ने पंजाब के एडिशनल एजी मिस दीपाली पुरी को नोटिस जारी किया, जो सरकार की ओर से एजी है, और कहा कि आप इस पूरे मामले के ऊपर अपनी रिप्लाई यानी जवाब पेश करें। और उस याचिका के साथ एक याचिका ओम प्रकाश अनेजा की ओर से और लगाई गई, जिसका आप रिट पिटीशन नंबर स्क्रीन पर देख पा रहे हैं एट ट्रिपल टू। और इस याचिका में भी सेम प्रार्थना की गई कि कम्यूटेशन साढ़े ग्यारह साल के बाद बंद हो जाना चाहिए, लेकिन सरकार पंद्रह साल तक रिकवरी कर रही है। इसमें मिस्टर करणवीर सिंह कहर, जो एडवोकेट है पेटिशनर की ओर से, वो हाजिर हुए और जब बहस पूरी हुई तो सरकार को फिर से नोटिस जारी किया गया और 21 अगस्त 2024 को इसकी अगली सुनवाई है। Mister Arjun Sheoran, DAG Punjab accepts notice on behalf of state and seeks time to file reply, may do so on or before the next date of hearing with a copy in advance to the counsel opposite. In the meanwhile further recovery shall remain stayed. और इस पिटीशन को वर्ष 2023 की जो पिटीशन थी उसके साथ में टैग कर दिया गया, यानी दोनों को जॉइंट कर दिया गया। अब आगे जो सुनवाई होगी दोनों पिटीशन की वो एक साथ होगी, लेकिन इसमें जो रिकवरी है उसके ऊपर स्टे लगा दिया गया, यानी आगे कम्यूटेशन की रिकवरी नहीं होगी। जब तक इन दोनों याचिकाओं के ऊपर कोई फाइनल फैसला नहीं आ जाता तब तक कम्यूटेशन के ऊपर रोक लगा दी गई है। देखिए, अब हम कम्यूटेशन टेबल के साथ समझेंगे कि सिपाही से लेके ऑनरेरी कैप्टन तक अपने 15 साल की कम्यूटेशन रिकवरी के दौरान टोटल कितने लाख रुपए का लॉस होता है। Commuted pension recovery loss to pensioners, loss comparison 15 years versus 12 years. Punjab and Haryana high court में 11.5 इयर्स की बात की गई, लेकिन यहाँ पे हमने 12 साल तक रिकवरी के डाटा लिए हैं, क्योंकि जो गुजरात सरकार है उसने 12 साल का आदेश दिया है। यदि 11.5 ईयर में रिकवरी के लिए Punjab and Haryana high court आदेश देता है तो pensioners के लिए और भी अच्छा है। इस टेबल में देखें, रैंक ली हुई है, क्वालिफाइंग सर्विस ली हुई है, सातवें पे कमीशन की जो पे है वो पे ली हुई है, उसके बाद जो MSP है उसको लिया हुआ है, फिर टोटल पेंशन ली गई है सातवें पे कमीशन की पे, और उसके ऊपर MSP उसका आधा, फिर एज ऑन नेक्स्ट बर्थडे, क्योंकि ये फैक्टर में लिया गया है कम्यूटेशन कैलकुलेशन में एज ऑन नेक्स्ट बर्थडे लिया जाता है और उसी के मुताबिक जो कम्यूटेड वैल्यू ऑफ पेंशन का फैक्टर लिया जाता है। इसके बाद कम्यूटेड पेंशन यानी 50% जो पेंशन है जिसमें टोटल पेंशन को डिवाइडेड बाई टू करते हैं तो उसका 50 परसेंट पेंशन निकल के आता है, जितनी की हर महीने रिकवरी की जाती है। अब जब कैलकुलेशन करते हैं कम्यूटेशन का कि एक पेंशनर रिटायर होता है उस समय उसको कितना कम्यूटेशन मिलता है इस सीवीपी फैक्टर के मुताबिक। अब यदि कोई रीपेमेंट करता है पंद्रह साल में तो वो कितना वापस पेमेंट करेगा, उसी जगह यदि बारह साल तक रिकवरी हो तो कितनी रिकवरी होगी, और इसमें जब प्लस माइनस किया जाए तो कुल मिला के एक पेंशनर को पंद्रह साल के दौरान कितना लॉस है। देखिए, सबसे पहले सिपाही सत्रह साल क्वालिफाइंग सर्विस में उसकी जो पेंशन बनती है वो सोलह हज़ार आठ सौ रुपये बनती है। इसमें डी ए डी आर को नहीं लिया गया है क्योंकि डी आर है वो फुल पेंशन के ऊपर ही मिलता है और उस डी आर से कम्यूटेशन का कोई लेना देना नहीं है। यदि इस सिपाही की नेक्स्ट बर्थडे के ऊपर एज पैंतीस साल होती है तो इसके लिए सीवीपी फैक्टर 9.15 रहेगा और आठ हज़ार चार सौ रुपये पेंशन कम्यूट होगी और कैलकुलेशन के मुताबिक नौ लाख इक्कीस हज़ार आठ सौ सोलह रुपये इसको कम्यूटेशन मिलेगा। इसका पंद्रह साल में जो रीपेमेंट है वो पंद्रह लाख बारह हज़ार होगा और यही यदि बारह साल में रीपेमेंट हो तो बारह लाख नौ हज़ार छः सौ रुपये ही होगा। तो कुल मिलाकर एक सिपाही जो सत्रह साल क्वालिफाइंग सर्विस करके और पैंतीस साल में रिटायरमेंट आता है उम्र में, तो उसको तीन लाख दो हज़ार चार सौ रुपये का नुकसान है। इसी प्रकार एक नाइक 22 साल क्वालिफाइंग सर्विस जिसकी उम्र अगले जन्म तारीख पर 40 साल हो तो उसका जो सीवीपी फैक्टर 9.09 होगा और ग्यारह हज़ार दो सौ पचास रुपये जो पेंशन है वो कम्यूट होगी। कुल कम्यूटेशन बारह लाख सत्ताईस हज़ार एक सौ पचास मिलेगा। उसके अगेंस्ट पंद्रह साल में बीस लाख पच्चीस हज़ार की रिकवरी होगी। यही रिकवरी यदि बारह साल तक हो तो सोलह लाख बीस हज़ार की रिकवरी होती है और कुल मिलाकर चार लाख पाँच हज़ार का नुकसान एक नाइक को होता है। हवलदार की बात करें 24 साल क्वालिफाइंग सर्विस में और बयालीस साल की उम्र में कुल मिलाकर जो कम्यूटेशन मिलेगा वो चौदह लाख तेरह हज़ार दो सौ चार रुपये मिलता है। पंद्रह साल में तेईस लाख चालीस हज़ार पेमेंट करना पड़ता है और यही पेमेंट यदि बारह साल के लिए हो तो केवल अठारह लाख बहत्तर हज़ार रुपये पेमेंट करना पड़ेगा और चार लाख अड़सठ हज़ार रुपये बचेगा, जिसका कि नुकसान मौजूदा समय में एक हवलदार को हो रहा है। नायब सूबेदार की बात करें 26 साल में तो फैक्टर काम में लिया जाएगा जिसकी उम्र चवालीस साल है 9.02।
और चौदह हज़ार तीन सौ रुपये उसकी पेंशन कम्यूट होगी। कुल कम्यूटेशन मिलेगा पंद्रह लाख सैंतालीस हज़ार छः सौ साठ रुपये। पंद्रह साल में पच्चीस लाख चौहत्तर हज़ार पेमेंट करना पड़ता है। यही बारह साल में हो तो बीस लाख उनसाठ हज़ार दो सौ रुपये पेमेंट करना पड़ेगा। और एक नायब सूबेदार को अपने पंद्रह साल में पाँच लाख चौदह हज़ार आठ सौ रुपये का नुकसान होता है। इसी प्रकार सूबेदार जिसकी अट्ठाईस साल क्वालिफाइंग सर्विस और छियालीस साल एज हो, उसके लिए फैक्टर रहेगा eight point nine seven, सत्रह हज़ार आठ सौ पचास परसेंट जो पेंशन कम्यूट होगी। कुल कम्यूटेशन उन्नीस लाख सोलह हज़ार दो सौ छः मिलता है और पंद्रह साल में बत्तीस लाख चार हज़ार पेमेंट करना पड़ता है और बारह साल में पच्चीस लाख तिरसठ हज़ार दो सौ ही पेमेंट करना पड़ेगा। कुल मिलाकर एक सूबेदार को छः लाख चालीस हज़ार आठ सौ रुपये एक्स्ट्रा भुगतान करना पड़ता है। सूबेदार मेजर तीस साल क्वालिफाइंग सर्विस, अड़तालीस साल उम्र में eight point nine one factor, उन्नीस हज़ार आठ सौ पचहत्तर पेंशन कम्यूट होगी। कुल कम्यूटेशन मिलता है इक्कीस लाख पच्चीस हज़ार सात सौ इक्यावन रुपये। पंद्रह साल में पैंतीस लाख सतहत्तर हज़ार पाँच सौ रुपये पेमेंट करना पड़ता है और यही पेमेंट यदि बारह साल तक हो तो अट्ठाईस लाख बासठ हज़ार ही करना पड़ेगा। कुल मिलाकर सात लाख पंद्रह हज़ार पाँच सौ रुपये एक्स्ट्रा पेमेंट करना पड़ता है कम्यूटेशन के खिलाफ अगेंस्ट सूबेदार मेजर को, यानी सात लाख पंद्रह हज़ार पाँच सौ रुपये का नुकसान सीधा सीधा हो रहा है। ऑनरी लेफ्टिनेंट बत्तीस साल क्वालिफाइंग सर्विस, पचास साल उम्र, इनको सात लाख छियासठ हज़ार आठ सौ रुपये का नुकसान हो रहा है। ऑनरी कैप्टन बत्तीस साल, बावन साल उम्र, बत्तीस साल क्वालिफाइंग सर्विस, इनको आठ लाख तैंतीस हज़ार चार सौ रुपये का नुकसान हो रहा है। यानी कुल मिलाकर यदि पंद्रह साल की बजाय बारह साल में ही कम्यूटेशन की रिकवरी ख़त्म कर दी जाती है तो आप यहाँ पे देख पा रहे हैं कि सिपाही से लेके ऑनरी कैप्टन तक कितने लाख रुपए का फ़ायदा हो सकता है, जो कि अभी आंख बंद करके सिपाही से लेके ऑनरी कैप्टन तक को सरकार को मुफ्त में ही देना पड़ता है। दोस्तों कहते हैं कि ये जब कम्यूटेशन के नियम आए थे आज से पचास साल पहले, उस समय जो इंटरेस्ट रेट है वो लगभग 12 परसेंट के आसपास था। तो उस समय 12 परसेंट जब इंटरेस्ट रेट था, उसी के मुताबिक जो कम्यूटेशन है उसकी रिकवरी को फिक्स किया गया कि यदि 15 साल तक रिकवर किया जाता है तो 12 परसेंट इंटरेस्ट रेट के मुताबिक पूरी रिकवरी हो जाएगी। लेकिन अब आप देख रहे हैं कि जो फिक्स्ड डिपॉजिट के ऊपर रेट बैंकों से आपको मिल रहे हैं वो 6 से 7 परसेंट के बीच में मिल रहे हैं, और जो प्रोविडेंट फंड है उस पर आठ परसेंट के आसपास इंटरेस्ट रेट मिल रहा है। यदि आप आठ परसेंट के अनुसार देखें और इस फॉर्मूले को वापस कैलकुलेट करके कम्यूटेशन रिकवरी का ड्यूरेशन फिक्स करें तो ये 11 साल या 11 साल के आसपास आपकी पूरी रिकवरियाँ ख़त्म हो जाती है। जैसा कि पंजाब एंड हरियाणा हाईकोर्ट ने साढ़े ग्यारह साल का कहा है और उसी प्रकार गुजरात सरकार ने इसको 12 साल में रिकवरी बंद करने के लिए आदेश दे दिया है। अब मैं आपको दो चीज़ बताऊंगा कि आपको जो पेंशन कम्यूटेशन का फॉर्मूला है वो किस प्रकार लगाना है और उसके बाद जो रीपेमेंट का फॉर्मूला है वो किस प्रकार लगाना है। यानी आपको कम्यूटेड वैल्यू ऑफ पेंशन जो मिलती है आपको, उसका फॉर्मूला क्या रहेगा। देखिए, इसमें सबसे मेन फैक्टर रहता है सीवीपी फैक्टर, जो कि department of ex serviceman welfare द्वारा समय समय पर यह जारी किया जाता है। क्योंकि अभी जो सीवीपी फैक्टर आर्म्ड फोर्सेज के लिए चल रहा है वो 50 percent maximum commuted value of pension के आधार पर चल रहा है। बाकी जो दूसरे केंद्र सरकार के pensioners हैं उनके लिए अलग है। इसमें सबसे पहले आपको पॉइंट फाइव जीरो यानी 50 डिवाइडेड बाई हंड्रेड करना होता है, क्योंकि आप 50 परसेंट मैक्सिमम कम्यूटेशन ले सकते हैं। उसके बाद आपकी पेंशन ऑर्डर्ड यानी जितनी आपकी सेवन्थ पे कमीशन की बेसिक पेंशन है उसमें MSP और क्लास अलाउंस जोड़ने के बाद जो पेंशन निकल के आती है 50 परसेंट, उसको यहाँ पे उस वैल्यू को रखना है। फिर आपकी परचेज वैल्यू जो सीवीपी फैक्टर है उसको 12 से मल्टीप्लाई कर देना है, तो आपकी टोटल जो कैलकुलेशन है कम्यूटेशन की वो निकल के आ जाती है। यानी इतना आपको कम्यूटेशन मिल सकता है। इससे यदि कोई कम लेना चाहता है चालीस परसेंट, तीस परसेंट, बीस परसेंट, तो यहाँ पे उसी के मुताबिक वैल्यू रख दें। तो ये तो फॉर्मूला है कि आपको कम्यूटेशन कितना मिल सकता है मैक्सिमम। अब ये है कि पंद्रह साल में आपको वापस पेमेंट कितना करना है। दोस्तों, पेमेंट हर महीने आपकी जो पेंशन है उसकी आधी जमा हो जाती है और आधी पेंशन आपको मिलती है, लेकिन आपको डीआर फुल पेंशन के ऊपर ही मिलता है। तो यहाँ पे एक सिपाही की सोलह हज़ार आठ सौ रुपये पेंशन निर्धारित होती है, तो उसका आधा यानी आठ हज़ार चार सौ रुपये हर महीने कम्यूटेशन के तौर पे कटेगा। तो आठ हज़ार चार सौ रुपये यदि हर महीने कम्यूटेशन के तौर पे कटेगा तो उस वैल्यू को आपको यहाँ रखना है, उसको पूरे साल के बारह महीनों से मल्टीप्लाई करना है और टोटल पीरियड पंद्रह साल के लिए उसको मल्टीप्लाई कर देना है। तो आपकी जो कम्यूटेड पेंशन प्लस इंटू बारह इंटू पंद्रह, जो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कि रीपेमेंट इन 15 ईयर, इसमें ये फॉर्मूला काम में लिया गया है। अब इसकी जगह आप चाहते हैं कि 11 साल या 12 साल, तो आप इस 15 की जगह 11 साल, साढ़े ग्यारह साल या 12 साल वैल्यू रखेंगे तो आपकी उतने सालों के लिए जो रीपेमेंट अमाउंट है वो निकल के आ जाएगा, जो कि आपको सेकंड लास्ट कॉलम में दिखाई दे रहा है। तो दोस्तों, इसका समझाने का मतलब ये था कि आपको एक अब कार्रवाई करनी है। ये कार्रवाई क्या करनी है, आपको एक लेटर लिखना है अपने अपने रिकॉर्ड ऑफिस को, और ये एक मुहिम है। इस मुहिम में हर एक उस पेंशनर को भाग लेना है जिसने कम्यूटेशन ले रखा है, जिसका 10-11 साल पूरा हो चुका है, वो उस बॉर्डर पर है जहां वो 3 लाख से लेके आठ, साढ़े आठ लाख तक का फ़ायदा ले सकता है। ये अलग जगानी है, इसलिए अब मैं आपको वो Application दिखाता हूँ जिसको भर के आपको रिकॉर्ड ऑफिस को भेजना है। देखिए, ये Application है जिसमें आपको अपना आर्मी नंबर, जेसी नंबर, रैंक, नाम, village, post office, complete address लिखना है, साथ में ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर भी लिख देना है। इसको अपने रिकॉर्ड ऑफिस साथ ही साथ पीसीडीए प्रयागराज को भेजना है। Restoration of commuted pension, dear sir, आपका एनरोलमेंट डेट डालना है और आप रिटायर कब हुए उसकी डेट डालना है, आपका पीपीओ नंबर क्या है, पीपीओ नंबर मेंशन करना है। फिर आपको बताना है पैरा टू में कि रिटायरमेंट के टाइम पर आपने जो कम्यूटेशन लिया है उसका कुल अमाउंट आपको कितना मिला और उसकी हर महीने रिकवरी कितनी की जा रही है। ये रिकवरी आपकी 15 साल यानी 180 इंस्टॉलमेंट में की जाएगी। नेक्स्ट आप देखिए कि ये जो कम्यूटेशन क्या होता है कि आप जो आधी पेंशन सरेंडर कर देते हैं उसके अगेंस्ट आपको कम्यूटेशन मिलता है, जो कि एक लोन है, और ये लोन 11-12% के अनुसार आपका वापस रिकवर किया जाता है। फिर आगे आप बताएंगे कि जो छठे पे कमीशन में 2 सितंबर 2008 को जो डी ओ पी पी डब्ल्यू ने लेटर जारी किया, उस लेटर के मुताबिक 8% इंटरेस्ट रेट के अनुसार रिवाइज्ड कम्यूटेशन टेबल जारी हुई और इस 8% इंटरेस्ट रेट के अनुसार जो कम्यूटेशन की है वो रिकवरी नहीं की जा रही है, जो कि 10-11 साल में ख़त्म हो जानी चाहिए। रिकवरी वही 15 साल के लिए की जा रही है। हाल ही में एक रिट पिटीशन 2490 2024 में जो कि राम स्वरूप जिंदल और पंजाब सरकार के खिलाफ डाली गई है, जिसमें Punjab and Haryana high court ने कहा कि राम स्वरूप जिंदल की जो कम्यूटेशन है उसको तुरंत प्रभाव से स्टे किया जाता है, उसके ऊपर रोक लगाई जाती है और फर्दर कोई रिकवरी नहीं होगी, क्योंकि इनकी जो रिकवरी पीरियड है वो 10 साल और 8 महीने यानी 128 महीने हो चुके हैं। तो 15 साल लगातार रिकवरी के बजाय 10 साल 8 महीने में जब पूरी कम्यूटेशन की रिकवरी 8% के मुताबिक हो जाती है तो 15 साल तक रिकवरी नहीं करना चाहिए। तो इस प्रकार Honourable High Court while issuing the notice of motion has also passed directions that further recovery shall remain stayed, यानी आगे इनकी कम्यूटेशन की रिकवरी नहीं की जाए। इसी प्रकार आप आगे बताएंगे अपने ग्रीवेंस में, I am similarly placed and in my case commuted portion of pension has also been recovered in ten years and eight month. यानी आपका चाहे 15 साल में पूरी रिकवरी हो चुकी है, आपकी रिकवरी बंद भी हो चुकी है, लेकिन 15 साल आपकी रिकवरी हुई है, या फिर आपकी रिकवरी अभी पीरियड है 10 साल से नीचे है, तो आपको लिखना है कि मेरे केस में भी 10 साल 8 महीने में रिकवरी पूरी हो जाएगी या फिर पूरी हो गई थी। Therefore, it is requested to review my case and stop further recoveries of commuted portion of pension and refund excess amount already recovered to avoid unnecessary litigation. आपको बताना है कि मेरी यदि रिकवरी हो रही है तो तुरंत प्रभाव से बंद कर दी जाए या फिर 10 साल और 8 महीने पूरे होते ही बंद कर दी जाए। 128 इंस्टॉलमेंट से ज़्यादा नहीं कटनी चाहिए। या फिर आपकी 15 साल रिकवरी हुई है तो जो भी एक्सेस अमाउंट काटा गया है 10 साल 8 महीने से ज़्यादा, 128 इंस्टॉलमेंट से ज़्यादा, यानी टोटल इंस्टॉलमेंट अभी मौजूदा समय में 180 काटी जा रही है, तो 180 माइनस 128 इंस्टॉलमेंट जितनी भी एक्सेस इंस्टॉलमेंट कटी है उस अमाउंट को वापस रिफंड किया जाए, नहीं तो कानूनी कार्रवाई के लिए मुझे बाध्य होना पड़ेगा। सभी pensioners को जिनकी कम्यूटेशन की रिकवरी पूरी हो चुकी है या फिर अभी जारी है, उनको ये Application अपने अपने रिकॉर्ड ऑफिस और साथ में एक कॉपी पीसीडीए को भेज देनी है। ये एक मुहिम है, इस मुहिम में सभी pensioners को भाग लेना है। लगभग 30-35 लाख डिफेंस के pensioners है, जो कि उनमें से 20 लाख pensioners कम्यूटेशन की रिकवरी उनकी हो रही होगी, उन्होंने कम्यूटेशन लिया होगा, तो उनके लिए ये फ़ायदे का सौदा हो सकता है। आपके किसी के 4 लाख तो किसी के 5 लाख, किसी के 6, किसी के 7 और किसी के 8 लाख रुपए बच सकते हैं। 8 लाख रुपए एक pensioners के लिए बहुत ही बड़ा धन होता है और मायने रखता है। तो दोस्तों, मुहिम में हिस्सा लें और इस वीडियो को आप सभी ग्रुप्स के अंदर शेयर कर दें, ताकि आप कड़ी जोड़ेंगे तो फिर आपके संगठन में शक्ति होगी, आवाज़ पहुंचेगी।
इस Application को रिकॉर्ड और पीसीडीए को भेजने में केवल बीस रुपये का खर्चा है। इसमें दो पेज है, प्रिंट करवाने के दस रुपये और पाँच पाँच रुपये के लिफाफों के ऊपर टिकट। ये बीस रुपये आप अपने और अपने सैनिक समाज के लिए और आने वाले सैनिक समाज के लिए ज़रूर खर्च करें और इस मुहिम का फ़ायदा उठाएं, क्योंकि जब इतने मांग पत्र जाएंगे तो इसका असर ज़रूर पड़ेगा। और पंजाब एंड हरियाणा हाई कोर्ट में कई याचिकाएं लग चुकी है, ऐसी याचिकाएं पूरे भारतवर्ष में और लगने जा रही हैं, जिसमें आप भी अपनी याचिका को लगा सकते हैं, क्योंकि हो सकता है कि जिस हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट में याचिका लगाई जाए, फाइनल फैसला ये आए कि जो पेटिशनर है केवल उसी को फ़ायदा मिलेगा। तो यदि आपकी याचिका लगी होगी और आपका जो कम्यूटेशन रिकवरी का पीरियड आठ नौ दस साल हो गया होगा तो आपको समय पे फ़ायदा मिले और आपकी रिकवरी बंद हो सके। दोस्तों, अब आपका सवाल रहेगा कि मैं ये Application कहाँ से प्राप्त करूँ, तो इसका पीडीएफ आपको सैनिक समाचार भारत WhatsApp चैनल पे मिल जाएगा, जिसका क्यूआर कोड आप स्क्रीन पे राइट साइड में देख पा रहे हैं। आप इसको स्कैन करें, ज्वाइन करें और उसके बाद वहाँ से आप इसकी पीडीएफ प्राप्त करें। तो दोस्तों, जानकारी कैसे लगी वीडियो में कमेंट करके ज़रूर बताना और इस वीडियो को शेयर ज़रूर करना। आगे भी इस प्रकार की जानकारियाँ पाते रहने के लिए आप चैनल को Subscribe कर सकते हैं। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।
For more updates, subscribe to our channel and enjoy watching the videos.